और दूध पिलाने से सांपों ने कब अपनी फितरत छोड़ी है, खाल उतारेंगे अपनी तो जिहादी ही निकलेंगे। भारत हिंदू राष्ट्र ही है। भारत की भूमि पर जन्मा प्रत्येक व्यक्ति सनातनी है। ऑफिशियल घोषणा एक बाकी है, वो जल्दी होगी, क्योंकि देखो जो मेरा घर है वो तो मेरा ही है। गुजरात में 19 हिंदुओं की टारगेट किलिंग हुई है 2023 में। 19 के आंकड़े, नाम, किसने मारा, क्यों मारा, रीजन क्या था, वो कहाँ रहता है व्यक्ति, वो सब हमारे पास में है कि भारत में ही हिंदू 80% हो गया है।
क्या बात।
जिस गौ माता की पूजा साक्षात भगवान करते थे श्री कृष्ण, जो रक्षक सड़क पर उतरे उन रक्षकों को भी मार दिया जाता है। आप बताओ हिंदू कहाँ सुरक्षित है? कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि मैं हर रोज अपनी कलम से हिंदुओं का अंत लिख रही हूँ। कहीं हिंदू सुरक्षित नहीं। अगर कोई एक व्यक्ति ये कहता है तो मैं आज से अपना काम छोड़कर घर में बैठने को तैयार हूँ। मुसलमानों ने हमें धमकी दे रखी है कि तुझे तो मार ही देंगे। तो ये ब्लैंक स्लेट है, आप इस पर जय श्री राम नहीं छापोगे तो कोई इस पर अल्लाह अकबर छाप देगा।
हम्म। आज हमारी गेस्ट हैं हिंदुस्तान की नीडर शेरनी, एक राजस्थान के परिवार में जन्मी, इस मुकाम में किस तरह पहुँची उन्हीं से जानते हैं। काजल जी, The Vedanam में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद भाई, हमें भी बहुत अच्छा लगा आपके कार्यक्रम में आज हमें जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ है, इसलिए हम भी आपका बहुत बहुत आभार और धन्यवाद प्रकट करते हैं।
लोगों को काजल जी जानने की उत्सुकता है कि एक ब्राह्मण परिवार में जन्मी एक लड़की इतनी हिम्मत लाती कहां से है, किस तरह से आप इस मुकाम पर पहुंची, कुछ आपकी शुरुआत की जर्नी के बारे में बताइए।
देखिए, हम किस परिवार में हमारा जन्म हुआ है वो हमारे हाथ में नहीं है, वो ईश्वर डिसाइड करते हैं कि जरा जन्म मरण और पानी ग्रहण हमारे हाथ में नहीं होता। लेकिन अपने आप की आइडेंटिटी यदि हमने हिंदुस्तानी बनाई है तो हम हिंदू समाज के रिप्रेजेंटेटिव है, हम हिंदू समाज की बेटी है, हम हिंदू समाज की बहन है, और हमें लगता है कि यही हमारा परिचय है, यही हमारी आइडेंटिटी है। रहा सवाल यहाँ तक आने का, तो हमें लगता है कि हम, हमने सदैव हमारा निस्वार्थ भाव से कर्म किया है और डेस्टिनी भगवान खुद डिसाइड करते हैं, तो शायद वो डेस्टिनी होगी, इसलिए हम यहाँ हैं।
काजल जी, मुझे आपका पूरा नाम पता है कि इट इज काजल त्रिवेदी, पर लोगों के रेफरेंस के लिए मैं पूछना चाहूंगा कि काजल त्रिवेदी की जगह लोगों आप, लोग आपको kajal Hindustani के नाम से क्यों जानते हैं?
देखिए, काजल त्रिवेदी जो है वो मेरा मायके पक्ष का सरनेम है।
हम्म,
मेरा शादी जो हुआ है तो वो गुजरात में हुआ है और मेरा ससुराल का सरनेम है काजल शिंगाला।
ओके।
अब लोग, कुछ लोग त्रिवेदी बोलते हैं, कुछ लोग शिंगाला बोलते हैं, पर हमने कहा दोनों पे हमारा बस नहीं था।
<laughs>
शादी कहाँ होगी वो भी भगवान ने निश्चित किया था, जन्म का होगा वो भी निश्चित किया, पर हमने अपने आप को हिंदुस्तानी बनाया ये समाज में मैसेज देने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जातिवाद हमारे देश में पनप रहा है।
सही बात है।
हिंदू जो है वो जातियों में बट रहा है, पर पहले ऐसा था कि धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ, फिर जाति में हम बटे, फिर क्षेत्र में बटे, फिर हम भाषा में बटे। अब ऐसा सिनेरियो आ गया है कि पुरुष और महिला को भी अलग करने की बात आ रही है।
हम्म।
फेमिनिज्म के नाम पर, वोक फेमिनिज्म के नाम पर उसको भी बांट रहे, मतलब एक ह्यूमन रेस को ही बांट दिया जा रहा है। और अंत में अब पुरुष स्त्री वर्सेस एलजीबीटीक्यू कर दिया है। तो आपके लिए मनुष्यता या मनुष्य होना भी अब इम्पोर्टेंट नहीं रहा है।
हम्म।
आप कितना बटकर कितना ज्यादा अपने आप को बांट सकते हो। अब हमने ये सोचा कि इससे आगे हम और कितने बटेंगे, हमारे पीछे जाति है तभी तो कोई एक एक समाज के ठग नेता खड़े होकर एक एक समाज को टारगेट कर रहे हैं।
हम्म। ट्रू।
हमारे पीछे जाति ही नहीं रह, रहेगी, हमारी आइडेंटिटी ही हिंदुस्तानी रहेगी, क्योंकि ये जो देश है वो हिंदुओं का है। यहाँ रहता प्रत्येक व्यक्ति जो है वो हिंदुस्तानी है। स्थान का मतलब होता है कि वो उस जगह का है, उसका रिप्रेजेंटेटिव है।
हम्म।
तो हमें लगा कि हम इस देश के नागरिक हैं तो यहाँ रहता प्रत्येक व्यक्ति हिंदुस्तानी है। नाती जाति के भेदभाव से उठकर समाज में हम कैसे एकजुटता ला पाए, वो संदेश देने के लिए हमने अपने नाम के पीछे kajal Hindustani लगा।
हम्म। बहुत अच्छा काजल जी। काजल जी, आपकी ये जो स्ट्रांग पर्सनालिटी है, वैचारिक इतनी क्लैरिटी है, ऐसा कोई मेंटर या जिसकी वजह से आपकी ये वैचारिक पृष्ठभूमि बनी, ऐसे लोग जिन्होंने आपकी ये पूरी जर्नी में आपको प्रभावित किया, ऐसे कोई किसी का जिसको आप मेंशन करना चाहें?
देखिए, ऐसा है कि हम बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक व्यक्ति है, हम स्पिरिचुअल जीवन से जुड़े हुए हैं। हमने सदैव भगवान पे भरोसा भरोसा किया। जब मैं बहुत छोटी थी तो मेरे पिताजी का देहांत हो गया था, तो हमारा जो पालन पोषण है वो साक्षात जो जगत पिता और जगत माता है शिव शक्ति, उन्होंने किया है हमारा पालन पोषण।
हम्म। क्या बात।
आप समझ सकते हैं कि बचपन में 12-13 साल की उम्र में यदि कोई बच्चा अनाथ हो रहा है तो उसका एक अलग लेवल का संघर्ष होता है। तो हमारे मेंटर साक्षात शिव शक्ति रहे सदैव, और उन्होंने जो हमें, जो भी उन्होंने हमें ज्ञान दिया अध्यात्म के माध्यम से, आत्मा और परमात्मा जब जुड़ते हैं तो वो ज्ञान जो होता है वो शायद पर्सन टू पर्सन अपने आप को बता सकेगा।
हम्म।
देखो, आपका, आपका शायद अनुभव अलग हो, पर्सन टू पर्सन होता है कि आप भगवान से अपने आप को कैसे जोड़ते हो।
हम्म।
मेरा अनुभव अलग है, मैं अलग तरह से जोड़ती हूँ, किसी तीसरे व्यक्ति का अलग होगा। लेकिन फिर काम चलता रहा, चलता रहा, मुझे जो मार्ग भगवान ने दिखाया, हमने सदैव उस मार्ग पर बहुत ही ऑनेस्टी और डिग्निटी के साथ काम किया। हमने कभी भी किसी की चरण चाटुकारिता नहीं की, कभी अपने सिद्धांतों के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, कभी गलत काम नहीं किया, कभी गलत किसी का सुना नहीं, कभी किसी गलत का चलाया नहीं। और बहुत क्लियर था विजन कि हमें क्या करना है, कैसे करना है, किस तरह से करना है। और उसके लिए जब राइट टाइम हमारे जीवन में आया तो दो वर्ष पहले भगवान ने गुरु के रूप में हमारे गुरु को हमारे समक्ष भेजा और उस गुरु ने हमें बेहतर काजल कैसे और बन सकती है, वो समाज को और कैसे काम आ सकती है, उसकी सोच कैसी होनी चाहिए, वो अपने आप को तो कहते ना कि पॉलिश करना, तो वो मेरे दो वर्ष पहले हमारे जीवन में जो हमारे गुरु आए उन्होंने हमें पॉलिश किया।
क्या बात। हम्म।
हमारे गुरु नहीं चाहते कि हम कहीं भी पब्लिक डोमेन में आ, उनका नाम ले, मगर वो इतने सरल स्वभाव के हैं, वो आ, बहुत बड़े तपस्वी कह सकते हैं।
सुपर,
हालांकि उन्होंने भगवान नहीं पहना है, मगर उन्होंने भी परिवार त्यागा हुआ है, समाज की सेवा के लिए वो भी निकल गए हैं। संघ के वरिष्ठ प्रचारक है वो, और उन्होंने जो हमारे जीवन को एक दिशा दी और हमें बताया कि हम जो काम कर रहे हैं वो कर ही रहे, मगर उसको और अच्छे तरीके से हम कैसे कर सकते हैं, तो वो उन्होंने किया।
बहुत अच्छा। काजल जी, इस देश के युवा, स्पेशली लड़कियां आपसे रिलेट करती हैं। जब ये अडल्ट होते हैं, इतना ज़्यादा social media, leftist ideology, religion में कन्वर्जन, उन बच्चों को बहुत एक प्रश्न होते हैं कि हिंदुइज्म क्या है। जैसे आप हिंदू, हिंदुत्व और हिंदू राष्ट्र की बात करती हैं, आपके हिसाब से हिंदू कौन है, हिंदुत्व क्या है और हिंदू राष्ट्र की आपकी कल्पना एक नॉर्मल इंसान को समझ आए उस प्रकार से क्या है?
देखिए, भारत की भूमि पर जन्मा प्रत्येक व्यक्ति सनातनी है।
हम्म।
अब लोगों ने उसको अलग-अलग नाम दे दिए, वो देने दो। भारत देश जो है वो हिंद महासागर से लेके हिमालय तक और अफगानिस्तान से लेके इंडोनेशिया तक ये पूरी सनातनी भूमि थी। वो अलग बात है कि इन्वेडर्स आए और हम बटते गए, कटते गए, टुकड़ों में बटे, और आज ये हालत है कि भारत में ही हिंदू 80% हो गया है।
<laughs>
नौ राज्यों में और 200 से अधिक जिलों में हम अल्पसंख्यक हो चुके हैं। और यदि आज हम गुजरात की भूमि पे बैठे हैं तो आपको शॉकिंग न्यूज़ ये देती हूँ कि हमारा अपना कच्छ जो है वो हमारे हाथ से जा चुका है।
हम्म।
ढाई सौ से अधिक गांव, गांव जो है वो हिंदू विहीन हो चुके हैं। अंकलेश्वर, भरूच, आनंद, खेड़ा, ये जो पूरा पट्टा है, बड़ौदा, ये पूरा पट्टा बहुत सेंसिटिव हो चुका है। रहा सवाल हिंदू राष्ट्र का, तो भारत हिंदू राष्ट्र ही है। ऑफिशियल घोषणा एक बाकी है, वो जल्दी होगी, क्योंकि देखो जो मेरा घर है वो तो मेरा ही है।
हम्म।
मेरे घर के बाहर यदि नेम प्लेट लग जाती है कि ये kajal Hindustani का घर है तो लोगों को पता चलता है कि ये काजल का घर है। उसी तरह से भारत जो है वो हिंदुओं का ही है, सनातनियों का ही है। नेम प्लेट बाकी है, वो जल्दी लगा देंगे।
काजल जी, जैसे आपने बात की, आपने एक डाटा दिया हमें, गुजरात में ही किस तरह से बहुत सारे छोटे-छोटे जिले किस तरह से हिंदू वहां पर माइनॉरिटी में जा रहे हैं। बहुत सारे हिंदू अ, ये फील करते हैं कि हिंदुस्तान में ही हिंदू खतरे में है। मैंने आपकी बहुत सारी स्पीच सुनी, आपके ट्विटर्स पढ़े। क्या आपको भी लगता है कि अगर हमने कुछ ना किया तो हिंदू सही में हिंदुस्तान में खतरे में है?
देखिए, मैं आपको है ना कुछ एग्जाम्पल देती हूँ।
हम्म,
आज हम यदि गुजरात में बैठे हैं तो गुजरात को कहा जाता है हिंदुत्व की प्रयोगशाला कहा जाता है, कहते हैं हिंदुत्व का गढ़ जो है वो गुजरात है।
हम्म, कहा जाता है। हम्म,
अब हम जनवरी महीने 2024 में प्रवेश कर चुके हैं।
हम्म,
यदि मैं आपको 2023 का आंकड़ा दिखाऊं या बताऊं कि कितने हिंदुओं की टारगेट किलिंग हुई है, तो गुजरात में 19 हिंदुओं की टारगेट किलिंग हुई है 2023 में। 19 के आंकड़े, नाम, किसने मारा, क्यों मारा, रीजन क्या था, वो कहाँ रहता है व्यक्ति, वो सब हमारे पास में है।
क्या बात कर रहे हैं,
और ये 19 नाम मैंने अपनी रिसर्च से इकट्ठे किए और फिर मैं उन परिवारों से मिली। कितने ऐसे केस है जो हमारे तक आते भी नहीं है।
सही बात है।
गुमनामी की मौत, हिंदू मर रहा है। आप देखो अभी उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में बिट्टू बजरंगी के एक गौ रक्षक है बिट्टू बजरंगी, उसका भाई भी मदद करता था गौ रक्षा में।
हम्म,
कुछ मुसलमानों ने, कुछ 15-17 मुसलमानों मानों ने मिलकर बिट्टू बजरंगी के भाई पर थिनर डालकर उसको जला दिया।
हम्म, हम्म,
वो बेचारा 20-22 दिन तक जूझता रहा और 2 दिन पहले उसकी डेथ हो गई। आप बताओ, इस देश में गौ रक्षा करने के लिए गौरक्षकों को मिल क्या रहा है? क्या आप और हम पैसे दे रहे हैं उनको?
नहीं,
क्या हमने उनको खरीदा है? क्या वो बंधुआ मजदूर है? नहीं। जिस गौ माता की पूजा साक्षात भगवान करते थे श्री कृष्ण, तो भगवान जिसकी भक्ति कर रहा है उसका महत्व कितना ऊंचा है। उस देश में गौ माता की रक्षा के लिए जो रक्षक सड़क पर उतरे उन रक्षकों को भी मार दिया जाता है। आप बताओ हिंदू कहाँ सुरक्षित है? और गौ माता यदि भारत की भूमि पर सुरक्षित नहीं होगी तो कहाँ हो सकती है?
सही बात,
हिंदू यदि हिंदुस्तान में सुरक्षित नहीं है तो कहाँ हो सकते हैं? और जो मैं आपको 19 केस गिना रही हूँ, ये चिंता का विषय है। हम बंगाल केरला की बात बाद में करेंगे, ये यहां भी हो रहा है। कहीं हिंदू सुरक्षित नहीं। अगर कोई एक व्यक्ति ये कहता है मूछों पर ताव देकर कि मेरे राज्य में हिंदू सुरक्षित है, तो मैं आज से अपना काम छोड़कर घर में बैठने को तैयार हूं।
क्या बात है।
पर यदि वो नहीं है तभी तो हम बोल रहे हैं, जो हो रहा है वही तो हम बोल रहे हैं, हम अपने मन से थोड़ी बना रहे हैं। मैं आपको 19 नाम अभी गिना सकती हूँ, किन किन को मारा है, गुजरात में किस जगह मारा है, सब मुंह पे है, सारे केस में हम जुड़े हुए हैं। ये पीड़ा मैं कैसे देखूं? मैं हिंदुओं को गुमनामी की मौत मरने कैसे दूं? कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि मैं हर रोज अपनी कलम से हिंदुओं का अंत लिख रही हूँ। मुझे नहीं अच्छा लग रहा एक एक नाम लेना, एक एक मंच पर जाकर के आज इस हिंदू की मौत हुई, आज उस हिंदू की मौत हुई, आज इस हिंदू बेटी के 35 टुकड़े हो रहे हैं, या आज खेड़ा की 3 हिंदू बेटियों ने सुसाइड करा।
हम्म।
खेड़ा में 3 हिंदू लड़कियों ने सुसाइड किया है, तीनों का रीजन मुसलमानों ने परेशान किया लव जिहाद में, ब्लैकमेल करते थे, जिसमें एक पुलिस वाले की बेटी थी। सोचो यदि पुलिस वाले की बेटी भी सुरक्षित नहीं है तो आम बेटियों की सुरक्षा की जिम्मेदारी कौन लेता है? कौन देगा सुरक्षा की जिम्मेदारी?
काजल जी, आपने जो बात कही मुझे लगता है वो सच है, पर उसमें कहीं ना कहीं जिम्मेदारी हिंदुओं की भी है।
मेरे, मेरे मुताबिक ये जो प्रॉब्लम हम सफ़र कर रहे हैं उसमें सबसे पहले हिंदुओं में से ही बहुत बड़ा ऐसा तबका है जो मानते हैं कि जो मुसलमान है या क्रिश्चियन है वो तो बड़े सेक्युलर हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, वो तो हमारे साथ अच्छा ही करेंगे, अग्रेसिव हिंदुइज्म गलत है। आप उन लोगों को क्या कहना चाहेंगी?
देखिए, छद्म सेक्युलरवाद इस देश में आज का नहीं पनप रहा है। जब इस देश में आज़ादी के 15 वर्ष पहले मुस्लिम लीग की स्थापना की थी, वो उसी प्लानिंग से की गई थी।
हम्म।
जिन्ना, नेहरू, इनकी पूरी प्लानिंग थी और इस प्लानिंग के तहत ये सेक्युलरवाद हमारे बीच में डाला गया।
हम्म।
लेकिन अब समय ये आया है कि जो बायगॉन्स आर बायगॉन्स, जो हो चुका उसको हम पलट नहीं सकते, मगर इतिहास में करी गई उन भूलों को हमें समझना होगा। यदि हिंदू ये कहता है कि हम सेक्युलर है और वो तुम्हारा भाई है, तो अमरावती के उमेश कोले को क्यों मार दिया यूसुफ ने? वो उसका 16 साल पुराना मित्र था।
हम्म।
कन्हैयालाल दर्जी को क्यों मार दिया? सिर्फ इतना लिखा I support Nupur Sharma. क्या ऐसा भाईचारा होता है?
<laughs>
मैं तो ये प्रश्न करती हूँ।
सही बात है।
अपने गुजरात का किशन भरवाड़, आपको मालूम है उसको किसने मारा?
उसके दोस्त थे ऐसे मैंने कहीं पे।
उसका अपना फ्रेंड, चाइल्डहुड फ्रेंड, साथ में पढ़ते थे, साथ में क्रिकेट खेलते थे। मुंद्रा का एक आ, आ, पुजारी है भवानगिरी गोस्वामी, उसको इरफान ने मारा। उसके साथ रोज कैरम खेलता था। शिवरात्रि के एक दिन पहले तो जाके मार्केट में शॉपिंग कर कर आया, लाइटिंग मंदिर में सजानी है, और उसने ही उसका पीछे जाके गर्दन काट दी। तो क्या ऐसा भाईचारा होता है? मेरे भाइयों को मैं यही समझाने निकली हूँ कि डिसाइड करो भाई कौन है और चारा कौन है, क्योंकि भाई की आड़ में ये कसाई बैठा है।
हम्म।
और हमने आपको बहुत सारे उदाहरण दिखा दिए। अब हम जो बोल रहे हैं वो कंट्रोवर्शियल है, पर बोलेंगे क्योंकि सत्य है। ये आपके भाई कभी नहीं हो सकते, क्योंकि कट्टरता इनमें इनके एजुकेशन के माध्यम से बचपन से ही भर दी जाती है।
हम्म।
मदरसे से वो कट्टरता इनमें आती है और इनको 3 स्टेज पर ब्रेन वॉश किया जाता है। पहले इनको कट्टरता, कट्टरवाद सिखाया जाता है, फिर इनको अलगाववाद सिखाया जाता है, और तीसरी स्टेज पर वो आतंकवादी बनता है, आतंकवाद सिखाया जाता है। ये उसके ब्रेन में बचपन से ही डाल दिया जाता है। उसके लिए हम काफिर है, ये उसकी किताब में लिखा है। हम नॉन बिलीवर्स है उनके लिए।
हम्म।
आप इस सत्य को छुपा नहीं सकते हो।
हम्म।
आप इनको देश का वाइस प्रेसिडेंट बना दो, या हामिद अंसारी बनकर ये कहेगा कि मुसलमान असुरक्षित है।
हम्म।
आप इनको जम्मू कश्मीर का मुख्यमंत्री बना दो, ये मुफ्ती और अब्दुल्ला बनकर भारत के टुकड़े करने और कश्मीर को भारत का हिस्सा ना मानने की बात कहेंगे।
हम्म।
आप इनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना दो, ये ओवैसी बनकर 15 मिनट में हिंदुओं को काटने की बात करेगा। आप इनको एमएलए बना दो, ये अमानतुल्लाह खान और मामन खान बनकर हिंदुओं के सामने षड्यंत्र कर कर साजिश करेंगे उन्हें मारने की। आप इन्हें कॉर्पोरेटर बना दो, ये ताहिर हुसैन बनकर दिल्ली के दंगे 2020 के करवाएगा। आप इनको एमबीबीएस बना दो, ये अफजल गुरु बनकर सदन पर हमला करेंगे। आप इनको चार्टर्ड अकाउंटेंट बना दो, ये याकूब मेमन बनकर सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट करेगा। आप इनको बुरहान वानी जिसको हमने गरीब हेडमास्टर का बेटा समझा, आप उनको सॉफ्टवेयर इंजीनियर बना दो तो वो बुरहान वानी बनकर इंडियन आर्मी पर हमला करेगा। आप इनको जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में पढ़ने भेज दो, वो उमर खालिद बनकर भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह के नारे लगाएगा। आप इनको आईएएस अधिकारी बना दो, ये जकात फाउंडेशन बनाकर यूपीएससी जिहाद करेगा। आप इनको मल्टी मिलियनर सुपरस्टार बॉलीवुड का बना दो, वो आमिर खान बनकर गुजरात की जनता को नर्मदा का पानी ना मिले इसलिए वो आंदोलन करेगा।
हम्म।
तो कोई भी औहदा दे दो, ये उन्मादी ही निकलेंगे। जिसमें खाएंगे, जिसमें खाएंगे ये उसकी बर्बादी ही निकलेंगे। और दूध पिलाने से सांपों ने कब अपनी फितरत छोड़ी है, खाल उतारेंगे अपनी तो जिहादी ही निकलेंगे।
सही बात है।
सो वंस अ जिहादी ऑलवेज अ जिहादी।
एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये जो आक्रांता हैं या मुसलमान सीधी तौर पे कह दें, वो हमारी हिंदू लड़कियों को अलग-अलग तरीके से फंसाते हैं। हमारी हर हिंदू लड़की मानती है कि मेरा अब्दुल्ला या मेरा अली बहुत अच्छा है, उनको आप क्या कहना चाहेंगी?
देखिए, हमारी, हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हमारे बच्चों में हमने जागरूकता नहीं लाई।
हम्म।
दूसरा, हमने धर्म और संस्कार का उनको ज्ञान नहीं दिया। इनका पाँच साल का बच्चा भी पांच बार नमाज करेगा। हमारे कितने बच्चे मंदिर में जाते हैं, हमारे कितने बच्चों को गायत्री मंत्र आते हैं, हमारे कितने बच्चों को हनुमान चालीसा आती है।
हम्म,
देखिए, ये फर्क है। हमारी जो बेटियां हैं वो बहुत समझदार है, मगर हमारी बेटियों को हमने हमारा कल्चर, हमारा संस्कार, हमारे रिचुअल्स, हमारा धर्म कितना पुरातन है और कितना महान है वो बताया ही नहीं है। तो ये ब्लैंक स्लेट है, आप इस पर जय श्री राम नहीं छापोगे तो कोई इस पर अल्लाह अकबर छाप देगा।
हम्म।
तो गलती बच्चों की नहीं है, बच्चों को सही दिशा दिखाने की जवाबदारी सिर्फ माता-पिता की नहीं है, इस समाज की भी है, आपकी भी है, मेरी भी है, हम सबकी है। और हमारी बच्चियां बहुत समझदार है, हम बहुत जनसभाएं करते हैं जब हम बेटियों को लव जिहाद के विषय में जागरूक करते हैं। तो अभी हमने जबलपुर में, अ, मध्य प्रदेश में एक कार्यक्रम किया था और मध्य प्रदेश में हमारे तीन प्रवास थे, जबलपुर का, सागर का और विदिशा का। तो उसमें कॉलेज की ही बेटी आई थी और सोलह सत्रह साल की बेटियां भी उसमें थी।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद तुरंत नवरात्रि आने वाली थी, तो हम वापस जब आए तो बच्चियों ने जो उस वक्त हमें सुना था, बच्चियों ने हमें इंस्टाग्राम पर स्टोरी डाल के टैग कर कर लिखा है कि आपको सुनने के बाद में हम ये प्रण लेते हैं कि इस नवरात्रि पर प्रत-, हर दिन हम इक्कीस इक्कीस बेटियों को नौ दिन तक लव जिहाद के विषय में जागरूक करेंगे।
हम्म।
एक बेटी मुझे ये लिखती है कि आपने लव जिहाद का जो पूरा क्रोनोलॉजी बताया और कैसे इनका तबका काम करता है, देखो सिस्टमेटिकली पूरा काम होता है।
हम्म। अच्छा।
अब्दुल को पूरी ट्रेनिंग मिलती है, अब्दुल को वो पूरा स्क्रिप्ट भी मिलती है कि हिंदू लड़की को फंसाने के लिए क्या डायलॉग चिपकाने हैं।
हम्म।
अब्दुल को वो पैसा भी बाहर से आ रहा है, काफिर की बेटी का धर्मांतरण करवाना है और उससे काफिर पैदा करो, उस काफिर की कोख से मुस्लिम बच्चे पैदा करवाने हैं और फिर उनको तैमूर और जहांगीर नाम भी देना है।
हम्म।
आप समझे?
<laughs>
तो ये पूरा सिस्टमेटिकली काम हो रहा है। तो एक 16 साल की बच्ची ने मुझे क्या लिखा मालूम है कि आपको सुनने के बाद एग्जैक्टली मैंने नोट किया, मेरा मुस्लिम बॉयफ्रेंड था, वो एग्जैक्टली वैसा करता था जैसा आपने कहा। मैंने तो उससे ब्रेकअप किया, मैंने अपनी फ्रेंड का भी उसके मुस्लिम बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप करवाया। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है।
क्या बात है,
यदि मेरे पूरे जीवन काल में मैं किसी एक बच्ची का भी जीवन बर्बाद होने से बचा लूं तो मुझे लगता है कि मैंने ऊपर जाकर हमें भगवान को जवाब देना है। हमें लगता है कि हम भगवान के समक्ष जाकर जवाब देने लायक बने, इसलिए हम ये कार्य कर रहे हैं। और हमें लगता है कि हमने बड़ी निष्ठा के साथ अपने इस जीवन को समाज के प्रति तर्पण किया है और श्री के चरणों में हमें जरूर जगह मिलेगी।
इंसाफ होगा, जरूर होगा, अपना टाइम जरूर आएगा।
होगा, अपना टाइम आएगा।
काजल जी, एक विषय जो बार-बार सामने आता है, हमारे ही हिंदुओं को बलपूर्वक मुसलमान बनाया गया। आज वो कहीं ना कहीं वापस आना चाहते हैं, पर एक डायलेमा में है कि हमें हिंदू समाज एक्सेप्ट करेगा या नहीं करेगा। उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
नहीं देखिए, घर वापसी तो हो ही रही है। जिन जिन मुसलमानों को समझ में आया है कि भाई यहाँ पे तो एक तो आतंकवादी बनते हैं सबके सब, बदनाम हम हो रहे हैं, बम कोई और हमस का आतंकवादी फोड़ रहा है, कोई और 26/11 कर रहा है, 9/11 कोई और कर रहा है, लेकिन बदनाम बेचारा आम मुसलमान हो रहा है।
हम्म।
देखो ज्यादातर जो मुसलमान है वो बेचारा गरीब है, अनएजुकेटेड है, 10-10 15-15 उसके बच्चे हैं।
हम्म।
अब उसको बेचारे को दो टाइम की रोटी का जुगाड़ करने का उसका जो फर्स्ट उसकी चिंता का विषय क्या है, उसका गजवाए हिंद चिंता का विषय नहीं है, उसका चिंता का विषय है कि ये जो 12-15 फौज खड़ी करी है इसको दो टाइम का मैं खाना दे दूं, क्योंकि सरकारी सुविधाएं तो मिलती है पर सरकार से भी जो अनाज मिलता है अब वो अनाज इतने लोगों को पर्याप्त हो वो भी एक मुश्किल और कठिन काम है।
हम्म। हम्म। सही बात है।
तो वो बेचारा आम अब्दुल तो शांति ही चाहता है, तो वो देखता है कि मैं इनके साथ रह के क्या करूंगा, ये एक तो आतंकवादी बच्चों को भी बिगाड़ रहे हैं, हमारे मौलाना मौलवी जो कुछ मौलाना मौलवी जो है वो कट्टरता भर रहा है, बेचारा परेशान होकर घर वापसी कर रहा है, क्योंकि बाप दादा तो पहले भी, आज का जो अब्दुल है उसके दो पीढ़ी पहले उसका बाप दादा जो है वो अजय ही था, वो उसको पता है तो कर रहा है।
हम्म।
लेकिन सामने दूसरा विषय ये भी है कि हिंदू लड़कों के अब सिस्टमेटिकली धर्मांतरण करने का काम शुरू हो गया है।
हम्म।
मुस्लिम लड़कियों को अभी जैसे मुस्लिम लड़के हिंदू लड़कियों को फंसा रहे हैं ना लव जिहाद में, मुस्लिम लड़कियां भी अब हिंदू लड़कों को फंसा रही है लव जिहाद में, लड़कियां भी।
हम्म। क्या बात है,
और मैं आपको रिसेंट दो केस बताती हूँ, एक द्रोल का, मैं अपने गुजरात की बात करते, कहीं और की पंचायत ही नहीं करनी। द्रोल का एक केस कि जिसमें मुस्लिम लड़की का परिवार इन्वॉल्व और अपने हिंदू लड़के का धर्मांतरण करवाया। एक केस आया कच्छ का, अभी रिसेंट केस आया है, वो उस, उस केस को भी 15 दिन भी नहीं हुए, उसमें भी वो हिंदू लड़की जो है उस मुस्लिम लड़की जो है उस हिंदू लड़के का धर्मांतरण करा रही है प्यार कर कर उसको, और उसकी पूरी फैमिली इन्वॉल्व है। तो पहले तो हमें बच्चियों की चिंता होती थी, अब हमें बच्चों की भी, लड़कों की भी चिंता हो रही है कि ये भी धर्मांतरण कर रहे हैं।
क्या बात है। <laughs> ये तो
तो ये भी चिंता का विषय है कि हमारे लड़के मुस्लिम लड़कियों के प्यार के चक्कर में पड़कर खुद मजहब बदल रहे हैं। तो हमारे बच्चों को भी सोचना पड़ेगा
Kajal ji, मैंने जब आपके बारे में रिसर्च कर रहा था तब एक जगह पर पढ़ा कि आपने पाकिस्तानी हिंदुओं को गुजरात में बसने में बहुत मदद की, उसके बारे में कुछ बताइए, क्या था वो पूरा किस्सा?
नहीं, पहली बात तो हमने अकेले ने नहीं की है। ये जो बड़े कार्य होते हैं उसमें बहुत सी संस्थाएं काम करती है। हमारे यहाँ बहुत से ऐसे सामाजिक संगठन हैं, धार्मिक संगठन है, हिंदू संगठन है, सबने मिलकर प्रयास कर कर हिंदू शरणार्थियों को यहाँ सेटल करा था। लेकिन हमने जब स्टार्ट करा था वो 2018 था, तब तक सीए का कोई बात हुआ नहीं था।
नहीं था, नहीं था।
उस वक्त हमारे लिए चैलेंज ये था कि पाकिस्तान के वो हिंदू शरणार्थी जो गुजराती बेल्ट के हैं, जो गुजराती जानते हैं, हमें पता चला दिल्ली के ग्रुप से कि वो दिल्ली में रह रहे हैं लेकिन लैंग्वेज इशू आ रहा है, उनकी महिलाओं को नौकरी और काम नहीं मिल रहा है क्योंकि लैंग्वेज इशू हो रहा है।
हम्म। ओके,
और उनकी महिलाएं टिपिकल गुजराती बोलती थी, मतलब वो इतना टिपिकल है कि आपको और मेरे को भी कुछ उनके शब्द नहीं समझ में आएंगे गुजराती के।
क्या बात कर रहे हैं?
और वो ज़्यादातर सब ठाकुर समाज की महिलाएं थी और वो परिवार भी ठाकुर समाज का परिवार था।
हम्म।
तो 2018 में हमारे लिए संघर्ष बड़ा चुनौतीपूर्ण रहा था, क्योंकि उस वक्त अगर कोई हिंदू शरणार्थी भी पाकिस्तान से यहाँ आता है ना, तो उसको उसी नज़र से देखा जाता था। लिबरल समाज कब हुआ? जब सीए की बात आई और सीए के लिए सरकार ने काम करना शुरू किया, तो उस वक्त कठिनाई हुई, लेकिन आ, सबका साथ रहा कि वो अच्छे से सेटल हुए यहाँ पे। उनके बच्चों को हमने एजुकेशन में आ, जो भी हमसे बन पाया किया, मेडिकल हेल्प, रोजगार के लिए जो भी हम कर पाए वो सब प्रयास किया। और फिर धीरे धीरे वो सेटल होते गए और उनका परिवार भी फिर धीरे धीरे, एक भाई आया तो फिर दूसरा भाई भी, क्योंकि कौन पाकिस्तान में रहेगा। हिंदुओं की दुर्दशा तो देखो आप, जब अलग हुए थे तब वहां पर हिंदू एट टू टेन परसेंट थे, आज वहां पे वन परसेंट भी नहीं है। बलपूर्वक हिंदू की बच्चियों को ले जाकर वहां पर जो है उसके साथ निकाह किया जा रहा है और उसका धर्मांतरण किया जा रहा है।
काजल जी, हमने आपका ट्विटर, इंस्टाग्राम सब देखा और हमने एक चीज़ नोटिस की कि युवा, आज का युवा आपसे बहुत प्रभावित है। इनफैक्ट नरेंद्र भाई मोदी भी आपको ट्विटर पे फॉलो करते हैं। तो ये जर्नी मतलब आपने सोच समझ के किया था कि अपने आप ही हो गया?
हमने कहा ना आपसे कि हमने कुछ प्लान नहीं किया, सब कुछ जो है हमारे जगत पिता और जगत माता ने डिसाइड किया है।
हम्म।
इसी वजह से जैसे कभी-कभी मैं आपको एक इस बात को ऐसे कनेक्ट करूंगी, नरेंद्र भाई मोदी जी का फॉलो बैक हमें मिला, हमारे लिए सौभाग्य की बात है, क्योंकि मोदी जी ढाई हज़ार लोगों को फॉलो करते पूरे विश्व में से, I am one of them.
हम्म, बहुत बड़ी बात है। hmm.
ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि हमारे जैसी एक साधारण व्यक्ति जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं है, हम पॉलिटिकल बैकग्राउंड से नहीं है, हम स्पोर्ट्स बैकग्राउंड से नहीं है, हम आर्मी बैकग्राउंड से नहीं है, हम कुछ भी नहीं है, I am nobody, but still he is following me, which is a great thing for me.
You are being very humble.
नहीं, लेकिन हमें ये लगता है कि हमारा जब हम अपने बचपन को देखते हैं तो इतना संघर्षपूर्ण वो बचपन रहा है कि हम कंप्लेन करते थे जब दूसरे बच्चे खेलते थे। आप सोचो एक बारह साल की बच्ची जहाँ उसके परिवार के कजिन्स खेल रहे हैं, उसके फ्रेंड्स सब खेल रहे हैं, और वो जो है उस वक्त तो अब नौकर चाकर भी कहाँ होते थे, तो गांव में रहते थे, सारा काम खुद। तो मैं झाड़ू पोछा, बर्तन, कपड़े, खाना बनाना बारह साल की उम्र में, तेरह साल की उम्र में मैं ये सब करती थी, क्योंकि मेरे पिताजी का देहांत हो गया, इसलिए मेरी माताजी और मेरे भाई को काम करने जाना पड़ता था। तो मैं काम भी घर का करती थी, मैं पढ़ती भी थी, मैं ट्यूशन भी जाती थी, मैं स्कूल भी जाती थी, और मैंने अपनी स्कूलिंग पूरी करी, मैंने अपना ग्रेजुएशन पूरा किया। आप समझ रहे कि ये एक इतना चुनौतीपूर्ण संघर्ष था कि हम कंप्लेन कर सकते हैं भगवान से कि आपने मेरे को दूसरों जैसी लाइफ क्यों नहीं दी, आपने क्यों जो दूसरे बच्चे, क्योंकि तब छोटा दिमाग होता है ना, इतना समझ थोड़ी होती है। तो मैं लड़ती थी कि आपने मेरी लाइफ इतनी कठिन क्यों करी है, क्यों मैं दूसरे बच्चों की तरह नहीं हूँ। लेकिन अब समझ में आता है कि उन्होंने बचपन से ही मेरी ट्रेनिंग उन्होंने खुद ने शुरू कर दी थी। शायद उनको कुछ काम करवाने होंगे हमसे समाज के लिए, धर्म के लिए, जन जागरण के लिए, धर्म की स्थापना के लिए। हम जो भी गिलहरी जितना योगदान दे पाए, हम अपने आप को सौभाग्यशाली समझेंगे कि ये अवसर हमें प्राप्त हुआ और शिव शक्ति ने हमें इतना संघर्ष कर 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 हमें, वो कहते हैं ना कि जितना उस सोना पिघलता है उतना निखरता है।
हम्म।
तो दो पंक्तियां समर्पित करती हूँ। सोना जितना चलता है उतनी ही ताकत भरता है, पीतल को जितनी आग लगे वो उतना प्रखर निखरता है, हीरे को जितनी धार लगे वो उतना खूब चमकता है, मिट्टी का बर्तन पकता है तब धुन पर खूब खनकता है। सूरज जैसा बनना है, सूरज जैसा बनना है तो सूरज जितना जलना होगा, नदियों सा आदर पाना है तो पर्वत छोड़ निकलना होगा। और हम भी श्री राम के वंशज हैं, हम भी श्री राम के वंशज हैं, क्यों सोचे राह सरल होगा, कुछ ज्यादा वक्त लगेगा पर संघर्ष जरूर सफल होगा।
क्या बात है, क्या बात है।
तो जो कार्य जो हो रहा है, हमें लगता है कोई प्लानिंग नहीं है, ये सब उनकी इच्छा से हो रहा है।
काजल जी, एक और चीज, मैं आज से पाँच या दस साल पहले जो मेरी आजू बाजू से समझता था कि लोग हिंदू लोगों को अवेयरनेस फैलाने से डरते थे, अपनी आवाज़ उठाने से डरते थे, पर जैसे आप और आपके जैसे बहुत ही योद्धा मैं कहूँगा जो अब आ रहे हैं, आपको इन सब में पहले कभी शायद डर भी लगा होगा, धमकियां भी मिली होंगी, तो आपका रिस्पॉन्स क्या होता है?
देखिए, डरते तो हम थे नहीं पहले से ही, बचपन से ही नहीं डरते थे।
<laughs>
मैं बचपन से ही बहुत दबंग रही हूँ। जब लड़के लड़कियों को छेड़ते थे तो स्कूल से जाते वक्त लड़कियां वेट करती थी कि काजल निकले तो हम उसके साथ रास्ते में चलेंगे ताकि कोई हमें छेड़ेगा नहीं।
हम्म।
तो लड़कियां वेट करती थी कि ये साथ में चले, जो छेड़े ना हम लोग, हम उसको वहीं पर ही मारते थे। तो ये बचपन से हम ऐसे थे।
<laughs>
लेकिन हाँ, आपने ये ज़रूर है एक बात कि जब ये संघर्ष करा तो बहुत फतवे, गुजरात में तो हमारे ऊपर फतवे निकले हुए, सुन्नी मुस्लिम समाज के कट्टरपंथी जिहादी तालिबानी आतंकवादी वहाबी मुसलमानों ने हमें धमकी दे रखी है कि तुझे तो मार ही देंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
हमने कहा देखो, रोज रोज तो मरना है नहीं और एक दिन तो हर किसी को जाना है, पर हम महाराणा प्रताप के वंशज है, क्योंकि आपने कहा हम born and brought up Rajasthan है, आपने वो स्टार्ट में बताया है, तो मैं उस मेवाड़ की भूमि से हूँ और केसरिया बाना पहनकर हम भी निकल पड़े हैं वीर योद्धा की तरह इस मातृभूमि के लिए यदि बलिदान देना पड़ेगा तो हम वो बलिदान देने को तैयार है।
हम्म।
मगर अब यहाँ से हम बैकफुट पे भी नहीं आएंगे और निरंतर लव जिहाद, भूमि अतिक्रमण और धर्मांतरण के विरुद्ध कार्य चालू रहेगा, जनजागरण का भी कार्य चालू रहेगा। और अभी तो हमने सिर्फ अयोध्या में मंदिर बनाया है, काशी और मथुरा को भी जल्दी जिहादी मुक्त करेंगे और उसके साथ भारत के उन तमाम चालीस हजार मंदिर जिस पर अवैध ढांचा बना दिया गया है, सफेद टोपी पहना दी गई है, हम उसको भी मुक्त करवाएंगे।
हम्म। हम्म। क्या बात है। आपकी बात पर से मुझे एक चीज याद आई। 1949 में जब ये हिंदू मंदिर का मूवमेंट चालू हुआ था, तब हिंदुओं ने एक नारा दिया था, तीन नहीं तो तीन हजार। तब हिंदू बोलते थे पांडवों की तरह कि हमें सिर्फ तीन मंदिर दे दीजिए,
अयोध्या, काशी, मथुरा।
अयोध्या, काशी, मथुरा, और अगर तीन नहीं देंगे तो हम तीन हजार लेंगे।
नहीं, हम तो चालीस हजार लेंगे। आप अब फोर्टी नाइन नहीं, अब ट्वेंटी फोर चल रहा है और हम इक्कीसवीं सदी में अब है।
<laughs> हाँ, सही बात है। पर एक चीज काजल जी मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आपके जैसी हिंदू धर्म की शेरनियों के साथ पूरा हिंदू समाज खड़ा है। आज वो समय निकल गया कि लोग धमकी दे सके या कुछ कर सके, तो मेरे जैसे करोड़ों हिंदू आपके साथ हैं। बाकी मैं अपने अगले सवाल पर आऊंगा। आप गुजरात में रहती हैं, गुजरात को लोग हिंदुओं की भूमि कहते हैं। जैसे हिंदू राष्ट्र जब बनेगा या मतलब फॉर्मली है, नेम प्लेट लगनी है, तो इसी गुजरात में भाजपा की ही सरकार ने आप पर बहुत सारे केस लगाए, आपको जेल में भी भेजा, तो आपको कभी बुरा नहीं लगा कि मैं अपने हिंदुओं के लिए काम कर रही हूं और हिंदुओं की ही एक सरकार मुझे इस तरह से ह्यूमिलिएट कर रही है?
नहीं है हिंदू राष्ट्र, नेम प्लेट लगनी है। कृष्ण भगवान का जन्म ही जेल में हुआ है।
<laughs>
कृष्ण भगवान के पीछे कौन पड़ा था?
कंस, मामा,
उसका ही अपना मामा। राम भगवान जी को वनवास में किसने भेजा? उनकी माता कैकेयी ने।
माता, कोई कहीं नहीं।
धर्म की राह पर सदैव संघर्ष होंगे, मगर जीत भी अंत में सदैव धर्म की होती है।
हम्म,
तो जब हमारे राम भगवान मनुष्य रूप में जब वो अवतरित हुए, उन्होंने भी संघर्ष किया। माता सीता का, राम भगवान का संघर्ष तो चौदह वर्ष में खत्म हो गया। माता सीता तो जब तक जी तब तक संघर्ष करी है, करी है।
करिए
कृष्ण भगवान ने संघर्ष करा, वो तो भग-, साक्षात भगवान थे। और कृष्ण भगवान ने तो, राम भगवान ने तो हमेशा अपने को साधारण पु-, मनुष्य बताया है, मगर कृष्ण भगवान ने तो कहा है कि I am the God, बोला है उन्होंने, मगर फिर भी उन्होंने संघर्ष किया।
हम गीता में। हम्म,
तो फिर हम तो साधारण व्यक्ति है, आपको लगता है कि हम इससे बच पाएंगे? मगर ये भी तय है कि कुछ तो किया है कि आज आपके समक्ष बैठे हैं।
सही बात है।
काजल जी, आप हिंदुओं को एक करने की बात करती है, जैसे आपने अपना सरनेम भी उसी एक पर्पस से किया, पर हिंदुओं में इतनी जातियां हैं, इतने वर्ण हैं, लोग इतने बटे हुए हैं, इनको एक कैसे करेंगी आप?
देखिए, चुनौतियां तो है, वो कार्य हमने शुरू कर दिया 2016 से, हमें इसमें सफलता भी प्राप्त हो रही है। आप देखिए, हमें सब समाज बुलाते हैं। गुजरात में हम भानुशाली समाज में भी जाते हैं, पाटीदार समाज में भी जाते हैं, बारोट समाज में भी हमें बुलाया जाता है, ब्राह्मण समाज में भी बुलाया जाता है। कोई समाज बाकी नहीं है, हम सभी समाज में हमारी धर्म सभाएं करते हैं और हर एक समाज को हिंदू बनो उसका ही मंत्र देते हैं। हम कहते हैं be Hindu, buy Hindu, employ Hindu. Hindu बनो, हिंदुओं से ही सामान खरीदो, हिंदुओं को ही नौकरी दो, हिंदू एकता के सूत्र में हिंदू पिरोए। हमारे जो सरदार वल्लभ भाई पटेल है, आप सोचिए घर में चार भाई जो है उसको हम किसी एक बात पे राजी नहीं कर सकते। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने 563 रियासतों को एक किया और अखंड भारत का निर्माण किया।
बहुत बड़ी बात।
तो ये काम तो गुजरात पहले कर सकता है। यदि गुजरात के सरदार वल्लभ भाई पटेल कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, तो क्या गुजरात के हिंदू मिलकर पूरे भारत के हिंदुओं को एक नहीं कर सकते?
हम्म।
इसीलिए गुजरात की ये बेटी निकली है एक करने, सफलता जरूर मिलेगी और मिल भी रही है बाय द वे.
एक, एक चुनौती मैं देखता हूं काजल जी, आपकी बात सही है कि 10 साल पहले हम जहां थे उससे कहीं आगे पहुंच गए हैं, एक बन रहे हैं और राम जन्मभूमि जैसी मूवमेंट हमें और, अ, ताकत से एक कर रही है। पर बहुत सारी एंटी नेशनल ताकतें या विधर्मी या लेफ्टिस्ट लोग दलितों को हिंदुओं से अलग करने के बहुत सारे प्रयास कर रहे हैं और दलितों की हालत शायद सुधरी है पर अभी भी दिक्कतें हैं। तो उनके मानवाधिकार के बारे में आपका क्या सोच है, या हिंदू समाज को आप कोई सजेशन देना चाहें?
मेरी सोच तो मायने ही नहीं रखती जब साक्षात भगवान श्री कृष्ण जी गीता जी के चौथे अध्याय के तेरहवें श्लोक में बोलकर जा रहा है कि चातुर्वर्ण्यम मया श्रेष्ठम गुण कर्म विभागशा तस्य कर्ता रमपि माम विद्यम कर्ता रम वयम, के चारों वर्ण मैंने बनाए गुण कर्म विभागशा, गुण और कर्म के विभाग से। अब इतनी छोटी बात श्री कृष्ण भगवान को तो सब मानते हैं, दलित समाज भी मानता है, ब्राह्मण समाज भी मानता है, तो कृष्ण भगवान की ये कही गई बात को क्यों नहीं मान रहे कि भाई वर्ण व्यवस्था थी जिसको जाति व्यवस्था बना दिया गया, इस्लामिक आक्रमणकारी इस देश में आए उन्होंने किया, फिर ईसाई आक्रमणकारी इस देश में आए उन्होंने किया, फिर कम्युनिस्ट एजेंडा इस देश में काम किया और उसके बाद नेहरू गांधी परिवार ने उसको और हवा दी।
हम्म। मानता है।
और अब हमारे कुछ ऐसे नेता, एक एक जाति के ठग नेता खड़े हो गए जो खुद जातिवाद कर रहे हैं। तो अब समाज को समझना पड़ेगा कि उसको इसी तरह से गुमनामी की मौत मरना है बटकर, या एक होकर संगठित होकर इन आक्रमणकारी आतंकवादी ताकतों का सामना करना है, क्योंकि अश्वम नेव गजम नेव व्याघ्र नेवश्च नेवश्च अजापुत्रम बलिम दगातः देवो दुर्लभ घातका। क्या मतलब होता है कि घोड़े की भी बलि नहीं चढ़ती, हाथी की भी बलि नहीं चढ़ती और कभी बाघ की भी बलि नहीं चढ़ती। सुना है कभी? बलि किसकी चढ़ती है? बकरे की, क्योंकि भगवान भी दुर्बलों की सहायता नहीं करता, बकरा दुर्बल होता है इसलिए उसकी बलि चढ़ाई जाती है।
हम्म,
अब हिंदू को यह सोचना है कि क्या उसको अपने सो कॉल्ड भाई के रूप में बैठे कसाई के हाथ का बकरा बनकर कटना है या संगठित होकर ऐसे कसाईयों से लड़ना है।
सही बात है। आपने अभी जो एग्जिस्टिंग सिचुएशंस हैं उनकी बात की, हिस्ट्री की बात की, जिस तरह से ये राम जन्मभूमि मूवमेंट या बहुत सारे अच्छे इनिशिएटिव की वजह से अब हिंदू समाज सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं बाहर भी संगठित हो रहा है, उससे बहुत सारे लोग व्यथित हैं। तो आपको लगता है कि कुछ ऐसी परिस्थितियां आएंगी जिसका सामना करने के लिए हमें कोई विशेष, अ, तैयारियां करनी पड़ेंगी?
देखिए, अभी हमें ये तो नहीं पता कि विशेष तैयारियों से क्या मतलब है आपका, लेकिन हम इतना जरूर कहते हैं कि हिंदू विजिलेंट रहे।
हम्म। हम्म।
कौन आ रहा है, कौन पास में मकान भाड़े पे ले रहा है, कौन पास में मकान खरीद रहा है, पास में पड़ी सरकारी जमीन है या गौचर की जगह है, उस पर अवैध अतिक्रमण कौन कर रहा है, हमारा मंदिर है उसके ही मंदिर के कंपाउंड में आकर कोई अवैध तरह से कौन अपना अवैध ढांचा बना रहा है। आपको पता है कि गुजरात की तो शान है मोरबी का मणि मंदिर, आपने देखा होगा, मतलब बहुत बड़ा भव्य मंदिर है।
हाँ।
उस मंदिर की ही जगह पर मंदिर को लगकर उन लोगों ने तीन माले की अवैध दरगाह जिहादियों ने खड़ी कर दी और आप मंदिर की खिड़की नहीं खोल सकते क्योंकि उन्होंने मंदिर की खिड़की पर भी दबान कर दिया, पूरा का पूरा दीवार मंदिर की खुद के अंदर ले ली। और वो इतना बड़ा अवैध अतिक्रमण है, वो हेरिटेज प्रॉपर्टी है, मगर किसी में हिम्मत नहीं है उस अवैध ढांचे को हटाने की। हम, हम, हम कुछ लोगों ने, सामाजिक संगठन, धार्मिक संगठन ने मिलकर एक आंदोलन किया और वो जो मुंजावर था, लैंड ग्रैबिंग दाखिल हुआ, मुंजावर एक साल रह के आया और एक साल के बाद छूट भी गया। आज भी किसी की ताकत नहीं है कि वो अवैध जो ढांचा है उसका कोई, उस पर पानी का जो कनेक्शन जा रहा है, उसमें लाइट का जो कनेक्शन जा रहा है वो अवैध है, तो आप अवैध कनेक्शन भी काटने की हिम्मत नहीं है किसी में।
हम्म।
क्या प्रशासन इतना कमजोर हो गया? और इसी जगह कोई बेचारा गरीब हिंदू यदि अपने सौ रुपए का बिल नहीं भर पा रहा है तो जाकर उसकी बिजली तुरंत काटते हो। दम है तो ये काट के दिखाओ, मैं चैलेंज करती हूँ, और डर लगता है तो मुझे साथ में लेके जाना, हम मदद करेंगे आपको। मगर प्रश्न यहाँ पे ये है कि गलत काम जो है वो नहीं होने चाहिए, फिर वो गलत काम चाहे जो भी करे, उसका कोई धर्म और जाति नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
यदि अवैध तरीके से उसको पानी और बिजली का कनेक्शन खुद नगरपालिका दे रही है, खुद प्रशासन लोकल मोरबी का दे रहा है, तो मोरबी की जनता कब जागरूक होगी?
हम्म।
क्या उसको आंखों से दिखाई नहीं दे रहा?
क्या वो देख नहीं रही कि इतने बड़े हेरिटेज पैलेस पर इतना बड़ा अतिक्रमण कर दिया है? तो ये तो जनता को जागरूक होना पड़ेगा। मगर प्रॉब्लम क्या है कि हम बैठे सरकार भरोसे, खुद कुछ करने को तैयार नहीं।
हम्म। ये हिंदू समाज का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। वो बोलती है ये कुछ कर दे, वो कुछ कर दे, पर खुद कुछ करने को राजी नहीं है। मेरी ये कंक्लूड करने से पहले मेरे दो सवाल। एक तो 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, उस दिन पूरे भारतवर्ष को आपका कोई संदेश, जैसे मैं उस दिन अपने घर में, ऑफिस में, हर जगह पे दिए जलाने वाला हूं, वो दिन मेरे लिए दीपावली है, तो आपके तो, अ, तरफ से कोई संदेश पूरे भारत को?
हमसे पहले तो नरेंद्र भाई मोदी जी ने संदेश दे ही दिया है, जो देश के प्रधानमंत्री है। हमें लगता है कि जब प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश को ये संदेश दिया है कि आप अपने दीपोत्सव की तरह, दीपावली की तरह सजाइएगा अपने घर को, गलियों को, और 140 करोड़ को कहा है उन्होंने, 120 करोड़ को नहीं कहा है। तो हम मानते कि जो हमारे भाई है वो हमारे भाई सच में हमसे प्यार करते हैं, तो वो भी उस दिन दीपावली मनाएंगे।
हम्म।
पर हम कल्पना कर रहे हैं राम राज्य की, क्योंकि अब जब राम जी विराजमान होंगे तो राम राज्य ही होगा ना।
हाँ।
तो राम राज्य की कल्पना क्या होनी चाहिए? धर्म की स्थापना हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, गौ रक्षा बंद हो, हिंदुओं की सुरक्षा हो, हिंदुओं को अपना हिंदू राष्ट्र मिले। हम ये कल्पना करते हैं वो देश मिले कि जहां हमारी बेटियां खुलेआम घूम सकती है, उसका कोई अब्दुल आफ्ताब पैंतीस पैंतीस टुकड़ा ना करे। हम चाहते कोई किशन भरवाड़ की एक सोशल मीडिया पोस्ट पर बैलेस्फेमी का उस पर आरोप लगाकर उसका मर्डर कोई दिन दिहाड़े ना करे। ये लोकतांत्रिक देश है, इसमें सबको अभिव्यक्ति की आजादी होनी चाहिए। तीन नए बिल अभी जब माननीय गृह मंत्री अमित भाई शाह ने जब तीन नए बिल पारित किए, तब उन्होंने एक शब्द कहा कि इस देश में अभिव्यक्ति की आजादी सबको है, ये लोकतंत्र है, आप बोल सकते हैं, बस देश के खिलाफ आप मत बोलना। तो हमें मान, हम ये मानते हैं कि प्रत्येक नागरिक को अभिव्यक्ति की आजादी है, वो बोल सकता है और उससे वो बोलने का हक कोई नहीं छीन सकता, क्योंकि हम इस्लामिक देश में नहीं रह रहे, हम शरिया कानून के उसमें नहीं रह रहे। और क्योंकि राम भगवान का नाम लिया है, तो जब राम जी आएंगे तब हमें लगता है कि सुख, संपत्ति, संपदा, सद्बुद्धि, ये जो सब है, यहाँ पे जो कुछ असुरी लोग बैठे हैं उनमें भी ये आए। और राम कौन है? तो राम है धर्म। और धर्म क्या है? तो धर्म वो है जो राम ने किया है। सिर्फ मंदिर तक मत रह जाओ, मंदिर की खुशियां मत मनाओ, वो तो मनानी है, मगर अपने अंदर के राम को जगाओ कि कौन है राम की। राम जो है चेतना का बिंद बिंद जिससे प्रस्फुटित है तेज, तेज जो कि इस समस्त सृष्टि की सर्जना की कल्पना का हेतु है, अनाम है।
अनाम जो है पंक्ति में प्रथम प्रथम है धर्म धैर्य का, है शौर्य का अनंत, अंत क्रोध का, प्रचंड युद्ध का, निलय प्रलय जो विराम है, विराम है अहम का, है शोध इस अनंत का, अनंत मुक्त क्रोध का, अनंत भक्ति बोध का, अनंत शक्ति स्रोत का, अनंत मोक्ष धाम है, वो एक नाम राम है, वो एक नाम राम है।
क्या बात है काजल जी। और मेरा आखिरी सवाल, हम हम सबकी हिंदू शेरनी को, जैसे अभी 2024 में इलेक्शन आ रहे हैं,
भाई आप लोगों ने गलत नाम दे दिया, सब लोग शेरनी शेरनी कहते हैं। हम बहुत ही सरल स्वभाव के व्यक्ति है, हम शेर की तरह वो जैसे जाके सबको खा जाता है ना, हम प्योर वेजिटेरियन है, हम ना तो खून पीते हैं ना हम मांस खाते हैं, हम तो प्याज और लहसुन भी नहीं खाते। तो आप लोग सब शेरनी बोल देते हो, लेकिन रियल काजल जो है वो बहुत,
नहीं मतलब हिंदू हिंदुओं की आस्था है शेर, जैसे हमारी माँ अम्बा है, उनका वाहन शेर है, और आप में भी वो शेरनी वाला प्रतिकार करने की जो ताकत है, इसी की वजह से हम आपको प्रेस प्यार से शेरनी कहते हैं। तो हम आपको पॉलिटिक्स में कब देख पाएंगे?
देखिए हमने आपको जब हमारा ये स्टार्ट हुआ था ना पॉडकास्ट, तो हमने पहला शब्द क्या कहा था कि मैं I am a hard core believer, मैं मेरी अटूट श्रद्धा है ईश्वर पर, मेरे भगवान पे।
हम्म
डेस्टिनी में जो उसने डिसाइड किया है कि उसका लिखा हुआ, तेरी तकदीर का लिखा हुआ तुझसे कोई छीन नहीं सकता, और उसकी कृपा है तो तेरे को वो भी मिल जाएगा जो तेरा हो नहीं सकता।
क्या बात है।
तो यदि हमारी डेस्टिनी में हिंदुओं के लिए संघर्ष करना, समाज के लिए संघर्ष करना लिखा है तो वो हम कर रहे हैं, उनके लिए बलिदान देना लिखा है तो वो हम कर रहे हैं। फ्यूचर क्या है वो हमें नहीं पता, क्योंकि सब उन्होंने डिसाइड किया है। तो हम ये कहते हैं कि सिर्फ धैर्य रखो, पेशेंस रखो, समय आएगा तब ऑटोमेटिक वो हमारे सामने चीजें लाएंगे। लेकिन हम ना तो राजनीति के व्यक्ति है और हम चल भी नहीं सकते। हमारे जैसे स्पष्टवादी लोग चल सकते हैं बताओ? हो ही नहीं सकता। हमारे जैसे लोग जो आइडियोलॉजी से कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, आप बताओ हमसे होगा?
नरेंद्र भाई कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं।
नरेंद्र भाई से हमारी कोई तुलना हो नहीं सकती। वो एक ऐसे व्यक्ति है कि उनके जीवन का जितना अनुभव है राजनीति का, उतनी तो हमारी एज भी नहीं है।
हम्म
हम ये मानते हैं कि धर्म की राह पर हमें जो भी कार्य जो है, जो हमें ईश्वर सुझाएंगे, हम उसके अनुरूप कार्य करेंगे।
बहुत अच्छा। काजल जी, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, आप सबका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। मिलते रहेंगे और इसी तरह से जिहादियों की बैंड बजाते रहेंगे।
Thank you.
Thank you.